Welcome welcome back to CoderX Ankit and स्वागत है आपका जावा डेवलपर के इस कंप्लीट कोर्स में। तो लास्ट वीडियो में हमने पाँच टॉपिक छः टॉपिक तक बात कर लिया था ना। अब हम जो इसका नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो आगे डिस्कस करेंगे। तो हमने लास्ट में लास्ट में हमने यहाँ तक डिस्कस किया था लास्ट वीडियो में टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर, मतलब java software है ना, कितने प्रकार के java software होते हैं, jdk वगैरह, और जावा 11 चेंजेस जो उसमें उस सॉफ्टवेयर में जो चेंजेस थी, ठीक है, कि मैं मतलब उसका फोल्डर स्ट्रक्चर वगैरह में जो चेंजेस थी वो हमें पढ़ना था, है ना, तो वो हमने देख लिया था। अब पढ़ेंगे हम difference between J D K, J R E, J V M and J I J I T. J D K, J R E, J V M और JIT में क्या डिफरेंस है, ज़रा हम ये पढ़ते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे हमारा एट टॉपिक है, okay, difference between difference between JDK, JRE, JVM and JIT, Java just like JIT का मतलब होता है just in time compiler. Okay, तो यहाँ हम शुरू करते हैं। तो difference between JDK, JRE and JVM. Okay, देखिए तो सबसे पहले jdk आपको पता है, jdk के अंदर सारे के सारे जो टूल्स हैं वो आ जाते हैं अभी, है ना। जो jdk software होता है उसके अंदर आपका JRE आ जाएगा, JVM उसी के अंदर आ जाएगा। तो आपको जो जे jdk जो होता है, this is nothing but JDK। ये क्या है, jdk है। तो jdk आपको क्या देता है, तो jdk आपको देता है development tools. JDK Java development kit है ना, जावा डेवलपमेंट किट है ना, jdk। तो जावा डेवलपमेंट किट एक ऐसा पूरा का पूरा पैकेज्ड सॉफ्टवेयर है जो आपको क्या देता है, डेवलपमेंट करने के लिए। क्या, तो डेवलपमेंट करने के लिए आपको देता है टूल्स देता है, कंपाइलर देता है और सब कुछ देता है, ठीक है। तो jdk जो है वो क्या देता है आपको, डेवलपमेंट टूल्स प्लस कंपाइलर, है ना, डेवलपमेंट टूल्स प्लस आपको क्या देता है, जावा का कंपाइलर होता है, सब jdk ही तो देता है आपको, राइट। और साथ ही साथ इसके साथ आपको मिलता है JRE, तो JRE भी मिल जाता है आपको। ओके, यहाँ पे आपको क्या मिलता है, JRE। तो JRE में क्या होता है, JRE में होता है आपका JVM। Okay, यहाँ पे ये जो आपको मिला JRE, अब ये सिर्फ JRE में इसके अंदर क्या आपको मिला, इसके अंदर मिला आपको JVM, JVM के साथ साथ आपको मिलता है JIT, just in time compiler, और JVM, JRE। और इस JRE में आपको क्या मिल जाता है, ये JVM और जस्ट इन टाइम कंपाइलर हो गया आपका इस तरीके से। और यहाँ पे आपको और मिल जाता है APIs, है ना। APIs मतलब जो भी रिक्वायर्ड कोड है, है ना, जो मैंने बताया था कि कोड को आपको जो जो भी कोड किया गया होगा जावा में, कैसे, या तो इंटरफेस में या तो क्लास में, और सबको एक पैकेज में पैक करके आपको दिया जाता है API के फॉर्म में, सिंपल सी बात है। तो सारा कोड आपको मिलेगा जो आपको डेवलपमेंट और रन करवाने में मदद करेंगे कोड को। तो JDK डेवलपमेंट टूल्स होता है, ठीक है, JDK डेवलपमेंट टूल किट है और कंपाइलर आपको इस तरीके से मिल रहा होता है, तो ये आपका JDK सॉफ्टवेयर होता है। अब देखिए अगर मैं सिर्फ JDK की बात करूँ यहाँ पे, ओके, तो JDK का मतलब क्या हो गया, जावा डेवलपमेंट किट, है ना, जावा डेवलपमेंट किट। तो यहाँ पे JDK का मतलब हमारा हुआ, लोग लिख लिख के समझ लेते हैं, तो JDK, ओके, JDK इसका मतलब क्या होता है, it means Java development kit, Java development kit. Okay, it provides, it provides okay development tools, it provide development tools. जैसे आपको कोड डेवलप करना, आपको प्रोग्राम डेवलप करना है, तो उसके लिए टूल्स कौन प्रोवाइड करेगा, जावा डेवलपमेंट किट। तो JDK provides development tools and, और क्या आपके, आपके इसके साथ और क्या प्रोवाइड करता है, and run time environment. Run time environment कौन होता है, JRE. तो JDK आपको क्या प्रोवाइड करता है, development tools. Okay, Java J Java development kit provides development tools and run time environment. Okay, और यही JDK क्या कंटेन करता है, JRE, कंपाइलर एंड जो भी अदर्स चीज़ें होती हैं। फाइन, अब बात करते हैं, बस एक एक दो दो चीज़ें हैं जो आपको जान लेना है, बस सिंपल है। ओके, अब हमारे पास आता है JRE. तो JRE का मतलब क्या होता है, जावा रन टाइम एनवायरनमेंट। तो प्रोग्राम को डेवलप करने के लिए आपको JDK की ज़रूरत पड़ेगी और प्रोग्राम को रन करने के लिए हमें ज़रूरत पड़ती है JRE की। यस, प्रोग्राम को डेवलप करने के लिए हमें किसकी ज़रूरत पड़ेगी, JDK की, सॉरी रन करने के लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी JRE की, और डेवलप करने के लिए ज़रूरत पड़ेगी जावा डेवलपमेंट किट की। तो JRE stands for Java run time environment, Java run time environment. Okay, so okay, it is, it provides, it provides run time environment, it provides run time environment to run our Java program, to run Java program. तो जावा के प्रोग्राम को रन करने के लिए जो एनवायरनमेंट प्रोवाइड करता है वो क्या होता है, वो JRE होता है। So JRE provides run time environment to execute, execute Java program. Okay, Java programs. Okay, very simple. और JRE क्या कंटेन करके रखता है, तो JRE contains JVM and JRE के अंदर जो भी चीज़ें होती हैं वो हम लिख देते हैं। तो JRE contains, JRE contains, अब रन टाइम जो एग्जीक्यूट करवाता है वो कौन है, तो वो है आपका JVM, है ना, वही रिस्पॉन्सिबल है। तो JRE contains JVM, okay, plus JIT, okay, Java just in time compiler, okay, just in time compiler, JVM, JIT and and APIs. Okay, simple, जो रन करने में मदद करे। तो जे JRE हम समझ गए, ओके ग्रेट।
अब बारी है हमें क्या समझना है, अब हमें समझना है JVM। JVM भी बहुत ही सिंपल है, मैंने ऑलरेडी आपको बता रखा है। तो यहाँ पे हम लोग छोटे-छोटे चीज़ जो है वो देख ले रहे हैं एक बार जल्दी जल्दी में, मतलब बस वही इसका सबका एक दूसरे को मतलब डिफर करता है और क्या एक दूसरे से, इसी के कारण, क्योंकि क्या काम है उसका वही समझ लेना है। तो JVM का मतलब होता है Java virtual machine, right. J JVM, ओहो JVM भाई, JVM Java virtual machine. अब ये देखिए, तो जावा वर्चुअल मशीन जो है, okay, it is response, it is a software, it is a software. और ये कैसा है, it is an interpreter based software. ये एक इंटरप्रेटर होता है ना, it is an interpreter based software, okay, it is an interpreter based software which is responsible, किस लिए रिस्पॉन्सिबल है, which is responsible to to take Java byte code. Java के क्या करता है, बाइट कोड को लेता है, take Java byte code and converts it in the native machine language, native operating system, okay, operating system या आप क्या कह सकते हो machine language code code and execute the and executes the byte code, byte code मतलब प्रोग्राम। तो प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करने के लिए कौन आएगा, JVM आएगा। JVM का क्या काम है, जो byte code dot class file generate होता है कंपाइल करने के बाद, वो उठाएगा उसको अपने जो जहां पर है, मतलब जिस भी ओएस में उसमें कन्वर्ट करके समझेगा, वो इंटरप्रेटर की तरह बिहेव करेगा और एक एक लाइन करके रन करवाएगा, ठीक है। तो सिंपल JVM का तो ये काम है ही, रन करवाने का बाइट कोड को कन्वर्ट करके। उसके बाद आपके पास आता है JIT। JIT का मतलब होता है just in time compiler. JIT का क्या मतलब होता है, just in time compiler. J R J I T means just in time compiler. JIT just in time compiler, just in time compiler. तो ये एक ऐसा कंपोनेंट है इस पूरे के पूरे जावा JDK में और JRE में कि JVM को ये हेल्प करता है ताकि प्रोग्राम जल्दी फास्ट एग्जीक्यूट हो। It helps it helps the JVM to execute the run run time और run execute it it helps the JVM to, हाँ ठीक तो था, एग्जीक्यूट्स द प्रोग्राम फास्टर. बहुत तेज एग्जीक्यूट करवाने के लिए JIT हेल्प करता है। कैसे हेल्प करता है वो बहुत अलग बात है, उसकी पूरी कहानी है, वो कभी हम लोग डिस्कस कर लेंगे, बट अभी के लिए आप ये समझिए। Okay, so JIT का मतलब जस्ट इन टाइम कंपाइलर, इसका काम क्या है, JVM को हेल्प करना ताकि प्रोग्राम जो है वो जल्दी से एग्जीक्यूट हो पाए, बहुत ही कम समय में रन हो पाए, एग्जीक्यूट हो पाए, ठीक है। तो बहुत ही आसान है difference between JDK, JRE, JVM and JIT। तो JDK क्या है, एक पूरा का पूरा जावा डेवलपमेंट किट है जो आपको क्या देता है, डेवलपमेंट टूल्स देता है ताकि आप प्रोग्राम को डेवलप कर सकें। कंपाइलर दे दिया आपको, जावा सी वगैरह काफ़ी सारा चीज़, तो डेवलपमेंट टूल्स दे दिया और रन टाइम इन्वायरमेंट भी यही देता है, है ना, JDK, क्योंकि ये जो JRE है वो क्या है, रन टाइम इन्वायरमेंट, ये तो है सिंपल। JRE क्या है, JRE होता है जावा का रन टाइम इन्वायरमेंट, ये रिस्पॉन्सिबल होता है प्रोग्राम को रन करवाने के लिए। JRE के अंदर क्या होता है, JVM होता है, JIT होता है और API होते हैं। तो JVM जो है, अब देखिए JVM का क्या काम है, तो JVM क्या करता है, जो बाइट कोड होता है आपका डॉट क्लास, उसको उठाता है, उसको कन्वर्ट करता है नेटिव मशीन लैंग्वेज में। मतलब जहां पर JVM इंस्टॉल है, विंडोज में है, तो विंडोज के लैंग्वेज में वो कन्वर्ट करेगा बाइट कोड को, अपना समझेगा और उसको एग्जीक्यूट करवा देगा लाइन बाय लाइन, ठीक है। तो JVM इंटरप्रेटर बेस्ड सॉफ्टवेयर होता है, इंटरप्रेटर एक एक लाइन करके एग्जीक्यूट करवाता है कोड को, समझ ही रहे होंगे। JIT Java just in time compiler होता है ना, जस्ट इन टाइम कंपाइलर। तो ये JVM को क्या हेल्प करता है ताकि प्रोग्राम जो है बहुत ही तेजी से एग्जीक्यूट हो सके। बहुत ही सिंपल है ये समझना, ठीक है। तो हमें आई होप अब आपको ये सब समझ में आ गया होगा, JDK, JRE, JVM and JIT। Okay fine. अब चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला टॉपिक टच करते हैं, installing jdk. ये वाला topic eight topic, installing JDK, its folder structure, Java nine and eleven changes, कैसे कैसे उसमें क्या क्या हुए, तो जरा वो देखते हैं, ठीक है। तो JDK को इंस्टॉल करना एंड वो सब चीज़ें हम यहाँ पर देख रहे होंगे। तो टॉपिक नंबर हमारा एट यहाँ पे हो जाएगा, installing installing JDK, okay, installing JDK software, its folder structure and Java nine and Java eleven changes. जरा ये देखते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, ओके, इसको मिस नहीं करने का है हमें। तो कैसे इंस्टॉल करेंगे और कैसे आपको जो सॉफ्टवेयर है वो आ, हम इंस्टॉल करेंगे और हमें कौन सा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना चाहिए JDK में, जरा वो हम यहाँ पे ध्यान समझते हैं और कौन सा कैसे सीखेंगे उसको समझते हैं। देखिए, तो पहली बात तो कि मल्टीपल JDK software अवेलेबल है आपको डाउनलोड करने के लिए, ओके। देयर आर, पहले तो there are multiple versions of JDK software, JDK software available in the market, ठीक है, available in the market. Market में आपको जावा के ये जो JDK है उसका बहुत सारा सॉफ्टवेयर मिल जाएगा, बट अभी कौन सा वर्जन हमें इंस्टॉल करना है और क्या करना है वो हमें यहाँ पे समझना है, ठीक है। तो मैं क्वेश्चन यहाँ पे फिर से लिखता हूँ, which software, which version, which version we need to install, हमें कौन सा वर्जन यूज करना चाहिए। देखिए बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो हमेशा आपको कोशिश करना चाहिए कि आप नया वर्जन भी सीख लें, ठीक है। बट जब कंपनी में प्रोडक्शन लेवल पर काम होता है, ओके, जब प्रोडक्शन लेवल पर काम होता है तो कंपनी अभी भी जावा 8 और 11 को बहुत यूज कर रही है, ठीक है। Most of the companies, most of the companies are using Java 8, मतलब जावा 8 का मतलब J D K, J D K 1.8, okay, J D K 1.8 and Java 11, Java 11 nowadays, okay. तो ओके, तो फॉर प्रोडक्शन इन्वायरमेंट देखिए, अगर आपको कोई ऐसा, अगर आपको कोई ऐसा एप्लीकेशन बनाना है जो प्रोडक्शन मतलब जो कस्टमर के लिए चलाना है, ठीक है, जिससे आपको बिजनेस करना है, जिससे आपको कुछ काम वाकई में परफॉर्म करना है इंटरनेट पर, उससे कुछ पैसे कमाने हैं बिजनेस करके, तो वहाँ पर जो है हमेशा जब आप प्रोडक्शन में ले जाएंगे, जब कस्टमर उसको यूज करेगा, जब क्लाइंट उसको यूज करेगा, तो हमेशा हमें स्टेबल वर्जन्स डाउनलोड करने चाहिए, ठीक है। For production we always always need to use a stable versions. Stable version का मतलब होता है जो सॉफ्टवेयर स्टेबल है, जो थोड़ा लंबे समय तक जिसको सपोर्ट दिया जाता है, अभी मैं समझाऊंगा। Okay, as a student, as a student you should try to learn, learn new versions as well, okay, as well. तो अभी जो ये कोर्स होगा जावा 8 और जावा 11 को नज़र में रखते हुए सब कुछ कंप्लीट कराया जाएगा। तो जावा 8 में जो चीज़ें आएंगी, जो जावा 11 में आएंगी, वो भी हम लोग इसमें कवर कर रहे होंगे प्रॉपर तरीके से, ताकि आपको इंडस्ट्री लेवल पर कोई भी दिक्कत नहीं, नहीं हो। अभी तो मार्केट में वैसे बहुत ज़्यादा जो है वो सॉफ्टवेयर्स आ गए हैं, मतलब jdk वर्जन बहुत सारे आ गए हैं नए नए, बट हम लोग सारे का तो पॉसिबल है नहीं सब कुछ का सब हर एक चीज़ कवर करना, और उतना आपको ज़रूरत भी नहीं है, ठीक है। तो डिफरेंट jdk वर्जन्स आप देखिए, ठीक है, कि jdk के जो वर्जन है वो डिफरेंट डिफरेंट क्या क्या वर्जन है। तो देखिए अगर आप लेटेस्ट देखना चाहें तो आप जाएं यहाँ पे, और चलिए मैं आपको दिखाता हूँ खोल करके यहाँ पे, और यहाँ, यहाँ एक सेकंड जरा मैं यहाँ पे सर्च कर लूँ जावा वर्सन्स। ओके, अगर आप सर्च करें और विकीपीडिया में जाएं जावा वर्सन हिस्ट्री में, तो यहाँ आपको हर एक चीज़ मिल जाएगा, है ना। देखिए तो Java S E L T S जो है आपको ये दिया हुआ है ना, जावा एस ई, ओके, ये रहा Java standard edition 8, okay, 9, 10, 11। देखिए एल टी एस, जो जो एल टी एस लगा हुआ है लॉन्ग टर्म सपोर्ट होता है इसका मतलब, ठीक है। तो ये जो जावा का है वर्सन है, अगर आप देखें इसका jdk का वर्सन, अगर आप तो ओरेकल पे आपको मिल जाएगा, है ना। तो जावा 8 ओरेकल jdk, अगर आप सिर्फ लिखें इस तरीके से, और अगर आप जाएं ओरेकल के वेबसाइट पर, तो आपको डाउनलोड करने के लिए जो ऑप्शन मिलेंगे उसमें आपको दिखेगा कि कौन सा वर्सन का नाम है एग्जैक्टली। तो यहाँ से मैं आर्काइव वाले पर खोलता हूँ, और यहाँ देखो लिखा हुआ होगा जावा ये देखो आप, है ना, मतलब अगर मैं विंडोज़ के लिए जाऊँ नीचे में आकर के, ये हमारा JDK एट, एट का मतलब हुआ JDK एट और यू का मतलब होता है अपडेट, है ना, अपडेट। तो देखिए सिंपल सी बात है, जैसे JDK अगर आप डिफरेंट जावा वर्जन में देखें तो यहाँ पे है ना JDK डैश, ठीक है, इस तरीके से लिखा हुआ होता है JDK डैश, ये वाला जो भी वर्जन है, अगर आपको अपडेट 202 करके जो है JDK एट, ओहो, JDK dash eight U two zero two इस तरीके से करके लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये एक वर्सन का नाम हो गया, आप इस तरीके से कंसीडर कर सकते हैं, या फिर इस तरीके से JDK का रहता है JDK dash one point eight point zero point, इस तरीके से आपको अलग अलग वर्सन मिलेंगे, ठीक है। जैसे इसके बाद आपको वर्सन मिल सकता है ऐसे जीरो वन जीरो टू ऐसे करके। तो ये जो वर्सन होता है ये भी वर्सन कोड है, ठीक है। वर्सन कुछ नहीं होता, एक स्पेशल कोड होता है जो क्या रिप्रेजेंट करता है कि नया नया फीचर के साथ जो है वो सॉफ्टवेयर मार्केट में अवेलेबल हुआ है। तो कोई भी सॉफ्टवेयर बनता है तो उसमें वर्सन होते हैं ना, ऐसा बोलते हैं ना कि मेरा मोबाइल लेटेस्ट वर्सन का है, नहीं है, ऐसे वैसे उसी में। तो आप यहाँ पे ध्यान से समझिएगा, इसमें कुछ नहीं है। ये जो आपका वन जो लिखा हुआ है ना, ये मेजर वर्सन इसको बोलते हैं। ये क्या है, ये मेजर वर्सन कोड है, ओके, मेजर वर्सन। तो मेजर वर्सन इसका है वन, वन है ना, वन, ठीक है। फिर आता है सब मेजर, ऐसे करके। तो JDK, JDK में जब भी मेजर वर्सन या किसी भी चीज़ में जब मतलब मेजर वर्सन आपका चेंज होगा, जैसे फॉर एग्जांपल एक काम करते हैं, आप पूरा का पूरा ये जो कोड है उसको हम मेजर वर्सन बोल देना है, ठीक है। ये जो है इसको आप मेजर बोलिए यहाँ तक, ठीक है। यहाँ तक आप क्या कह सकते हैं कि भाई मान लेते हैं कि ये हमारा मेजर वर्सन, इसी वर्सन के प्रॉब्लम के चलते जो है जावा 8 का नाम जावा 8 दे दिया गया, जावा 11 का नाम जावा 11 दे दिया गया, क्योंकि वो वन पॉइंट में लोग कंफ्यूज हो रहे थे भाई कि क्या वर्सन निकल रहा है, ठीक है। तो ये हो गया। अब किसी भी कोड में जो है ना, किसी भी वर्सन में माइनर वर्सन होता है या मेजर वर्सन होता है, तो ये जो आपको दिख रहा होगा ना, ये माइनर वर्सन दिखता है, ठीक है। ये जो आपको दिख रहा है माइनर वर्सन, मतलब बहुत ही लिमिटेड, बहुत ही छोटे मोटे चेंजेज होंगे, तो ये माइनर वर्सन है जो जो जीरो टू है, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पर है। यहाँ पे देखिए ये जो आपका है ना, ये एट, एट जो है एट मेजर वर्सन है, okay. Eight is nothing but ये जो आपको जावा में लिखा हुआ है यहाँ पे, ये मेजर वर्सन है, मतलब बड़ा बड़ा बदलाव। तो सॉफ्टवेयर में जब भी कुछ बड़ा बदलाव होगा, जब बड़ा चेंजेज होगा, तो नया वर्सन ही रिलीज कर देंगे, नया वर्सन कोड रिलीज, रिलीज हो जाएगा, मतलब नया सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने के लिए अवेलेबल होगा, बट <clears throat> वो सॉफ्टवेयर जो होगा उसका वर्सन कोड आपका चेंज हो जाएगा। और ये जो 202 दिख रहा है आपको, तो ये 202 क्या होगा, ये this 202 will be nothing but minor, जो अपडेट है ना एट, एट वर्सन को अपडेट करो और 202 कोड लगा दो, तो ये माइनर वर्सन कोड हुआ, ठीक है। ये वर्सन कोड के बारे में आपको मैं समझा रहा था। तो ये वर्सन कुछ नहीं होता, वर्सन जस्ट एक यूनिक नंबर होता है। Version is just, just an unique number, right, unique number, okay okay.
Every the version code, the version code gets changed every new software release, every new release of any softwares. तो कोई भी सॉफ्टवेयर जब रिलीज होता है मार्केट में तो उसका जो नया नया जो चीज़ें आती हैं वो एक नया वर्जन कोड के साथ आता है, बस यही सिंपल है, ठीक है। एल टी एस और लॉन्ग टर्म सपोर्ट है ना, लॉन्ग टर्म सपोर्ट यहाँ पे मैं लिख देता हूँ भाई L T S, okay, L T S and non L T S version, and non L T S version. तो एल टी एस और नॉन एल टी एस वर्सन में कुछ नहीं है, वैसा वर्सन जिसका कंपनी द्वारा जो है सपोर्ट बहुत लंबे समय तक दिया गया हो। Okay, L T S means long term support. Okay, तो long term support, this version code gets the support by company, gets they gets the support and new updates by the company. Okay, support for security, मान लीजिए कुछ इश्यूज आ गए, कुछ बग आ गया, तो वो जो बग का सपोर्ट है और नए अपडेट्स जो है वो लंबे समय तक कंपनी द्वारा दी जाती है। तो this version code gets the support and new updates by the company for longer period of time, for longer longer period of time. Okay, तो जो एल टी एस है उसको एल टी एस बोलेंगे। इसलिए जब जावा का जो भी वर्सन होगा उसमें एल टी एस लगा होगा। अगर आप ध्यान से देखेंगे यहाँ पे, ठीक है, इधर अगर आप देखें तो जावा देखिए, ये जो येलो वाला है उसमें एल टी एस है ना, सेवनटीन देखिए एल टी एस है, जावा इलेवन एल टी एस है, जावा एट एल टी एस है। तो ये लॉन्ग टर्म सपोर्ट है, इसको कंपनी अभी लंबे समय तक सपोर्ट देगी। इसमें जो प्रॉब्लम आएंगे उनको लंबे समय तक फिक्स किया जाएगा। मतलब ऐसा है कि वो लोग जब अभी ये सब है, बाकी जो है लॉन्ग टर्म सपोर्ट जो नहीं है उनमें ऐसा नहीं होगा, वो कभी भी डाउनलोड के लिए ऑफ कर सकते हैं। जो नॉन एल टी एस वर्सन होता है ना, नॉन लॉन्ग टर्म सपोर्ट वाला, तो नॉन लॉन्ग टर्म सपोर्ट वाले जो वर्सन होते हैं वो उसका जो है कभी भी आपका आ, ये बंद कर सकते, कंपनी कभी भी उसको बंद कर सकती है, कभी कंपनी उसको ऑफ कर सकती है, वो आपका डाउनलोड ऑप्शन कभी भी हट सकता है, आप उसको यूज करना कभी भी उसको कंपनी मना कर सकती है कि भाई चलो हटाओ अभी हम कल से बंद कर रहे हैं। तो बेटर है कि हमेशा एल टी एस यूज करें, है ना। तो हमें एल टी एस कोशिश करना चाहिए कि लॉन्ग टर्म सपोर्ट और वही स्टेबल वर्जन जो है हम उसको यूज करें। तो स्टेबल वर्जन को आप कह सकते हैं एक तरह से कि हाँ भाई ये लॉन्ग टर्म सपोर्ट है, एल टी एस है, ठीक है। तो स्टेबल वर्जन कुछ नहीं होता है, जो स्टेबल है कुछ लंबे समय तक, दैट इज़ स्टेबल वर्जन, उसी को लॉन्ग टर्म सपोर्ट हम यहाँ पे बोल रहे हैं। यहाँ पे हमें कोई दिक्कत है नहीं दिक्कत, तो नॉन एल टी एस के बारे में लिख दीजिए, non L T S version means non long term support, simple. So this version code, this version code gets the support, do not get the support, right? This version codes code Do not do not gets do not get the support, do not get the support and bug fixes, support, bug fixes, bug fixes and updates by the company company for longer period of time. Companies can companies can discontinue discontinue these versions. Long term version को कंपनी डिसकंटिन्यू कर सकती है, कहता है चलो हटाओ, कल से ये चीज़ नहीं रहेगा हमारे कंपनी में, ख़त्म हो गया, ठीक है। तो discontinue this versions, okay, discontinue any time, है ना, किसी भी समय वो उनको बंद कर सकते हैं। तो हमें एल टी एस वर्जन का यूज करना चाहिए, हमें ये पता चला, ठीक है। तो जावा में जब भी हम डाउनलोड करेंगे तो हमें क्या डाउनलोड करना चाहिए, एल टी एस डाउनलोड करना चाहिए, ठीक है। देखिए तो अब जो है जावा को डाउनलोड करने के लिए we can download the Java, मतलब jdk जो सॉफ्टवेयर है हमारा, JDK software from two platforms, okay, from two platforms, हम लोग दो प्लेटफॉर्म से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। एक है हमारा ओरेकल jdk, ओके, ओरेकल का jdk, okay, Oracle JDK, and दूसरा होता है हमारा ओपन jdk. बी हमारे पास क्या मौजूद है, open JDK, okay, open JDK भी मौजूद है और हमारे पास ओरेकल jdk भी मौजूद है। तो जो आपको जावा का jdk मिलता है वो दो तरीक़ों से मिल रहा है, एक ओरेकल jdk और एक ओपन jdk. देखिए जावा 11 के बाद से जो है दोनों में डिफरेंस आ गया, मतलब दो तरीके के jdk दो प्लेटफॉर्म में बट गए। वैसे तो पहले से भी था, बट फ्रॉम जावा 11 ऑनवर्ड्स में थोड़ा ज़्यादा अच्छे से उनको कैटेगराइज कर दिया गया, ठीक है। From Java 11 onwards, from Java 11 onwards, okay, we have two JDK, okay, अच्छे से हमें दो कैटेगराइजेशन मिल गई जावा 11 जब आया उसके बाद से, ओके। तो जावा 11 से हमें दो कैटेगराइजेशन मिली और उन कैटेगराइजेशन में हमारा एक ओरेकल jdk और एक है ओपन jdk. तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ ओपन jdk और मैं इस साइड लिख देता हूँ ओरेकल jdk, ओके। अब देखिए दोनों में डिफरेंस क्या है। तो देखिए ओपन jdk जो है ना वो फ्री टू यूज है, है ना। ओपन का मतलब ही हो गया आपका क्या, ठीक है, समझ रहे हैं ना, ओपन jdk जो है यहाँ पे लिखा हुआ है उसी का मतलब ही आप समझ लीजिए। तो जो ओपन jdk है ये हमेशा जो है वो ओपन सोर्स है, it is open source, okay, it is open source, it is open source and free to use, free to use for everyone, चाहे कोई कंपनी हो चाहे कोई स्टूडेंट हो, सब के लिए फ्री है। लेकिन जो ओरेकल jdk है, ओके, It is it is not free for commercial companies, okay, for commercial purpose. तो जब भी आप इसे बिजनेस करने की कोशिश करेंगे तो ये जो है मतलब बड़े स्केल पर जो बिजनेस करेंगे तो उसके लिए आपको इससे लाइसेंस लेना होगा, आपको इसके पैसे देने पड़ेंगे, ठीक है, तब जा कर के ये सपोर्ट देगा। जैसे सिंपल एग्जांपल है, जब ये सब कुछ फ्री है तो जो सिक्योरिटी पैचेज होंगे, okay, security security patches are released are not released are not released as soon as soon as soon, ठीक है। तो सिक्योरिटी पैचेज जो है, मतलब कोई बग आ गया, कोई बग फिक्स करना है तो वो बग फिक्सेस में टाइम लग जाता है, क्योंकि ये ओपन सोर्स है, फ्री है, तो फ्री प्लेटफॉर्म है, तो लोगों को कैसे कैसे हैंडल करके सब फिक्स करते होंगे, राइट। और ओरेकल यही है कि पेड है, इसको आप पैसे देते हैं, तो ये पैसे से अपनी एम्प्लॉइज हायर करती है कंपनी, और ये कंपनी क्या करवाती है, जो jdk सॉफ्टवेयर उसमें कुछ भी फंक्शनलिटी में दिक्कत हुई, कभी भी कुछ भी ये सिक्योरिटी पैसेज ये सब में दिक्कत हुई, तो ये बहुत ध्यान देते हैं, okay. So special they give a special attention, a special attention, okay, to security patches, okay, to security patches and and bug fixes, bugs fixes, okay. तो बग फिक्सेस और सिक्योरिटी पैचेस पे ये लोग ज़्यादा ध्यान देते हैं ओरेकल वाले जो jdk है वो, ठीक है, बहुत ही सिंपल सी बात है, ओके। अब देखिए आप इसको कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, okay, you can download download it from, जो आपका जो सॉफ्टवेयर है वो कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, open J D K dot net, open J D K dot net website से आप डाउनलोड कर सकते हैं। एंड आप इसमें कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, सिंपल ओरेकल के वेबसाइट से, you can download it from it from Oracle Oracle website. तो आप ओरेकल का ऑफिशियल वेबसाइट पर जा करके ओरेकल का jdk डाउनलोड कर सकते हैं। अदरवाइज आप चाहें तो फ्री वाला जो सब कुछ फ्री है, वैसे तो ओरेकल हमें फ्री फॉर स्टूडेंट्स है, ओरेकल को ऐसा नहीं है कि आप स्टूडेंट के लिए पेड है, नहीं, स्टूडेंट के लिए फ्री है, फ्री है ओरेकल, ठीक है। तो मैं जो इंस्टॉल करूंगा वो ओरेकल का ही करूंगा। आप jdk ओपन का भी कर सकते हैं और ओरेकल का भी कर सकते हैं, बट मेरा सजेशन यही है कि आप भी किसका डाउनलोड करें, आप भी जो डाउनलोड करें वो ओरेकल का ही डाउनलोड करें। देखिए अगर मैं यहाँ पे लिखूँ ओपन jdk, तो यहाँ पे देखिए open J D K dot A R G है ना, ये वेबसाइट है। सो अच्छा डॉट ओ आर जी वेबसाइट है, अगर आप इधर से देखें तो आप इधर से डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए jdk सेवनटीन यहाँ पे दिया हुआ है ना, तो डॉट इधर आपको ऑप्शन मिल जाएगा कहीं पे इनिशियल रिलीज, और कहीं पे इधर इधर इसे अगर आप कोशिश करें तो आपको देख करके इधर से सर्च करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो Oracle open J D K dot O R G है ना, ये जो वेबसाइट है, मुझे एक सेकेंड, क्योंकि ये वेबसाइट तो टाइम टू टाइम चेंज हो जाएगी, है ना, तो डॉट नेट रहेगा या कभी कभी रहेगा डॉट ओ आर जी, तो उसमें कन्फ्यूजन नहीं होना है, ठीक है। तो आप open J D K direct Google पे सर्च करिए और जो भी वेबसाइट आएगी jdk की, ओपन jdk की, आप उसमें सर्च करके अपना काम कीजिए, डाउनलोड करिए, जो करना है करिए, ठीक है। ओरेकल का ओरेकल से हम लोग डाउनलोड कर सकते हैं, बहुत ही सिंपल है। गूगल पे जाना है, JDK सर्च करना है, JDK का version JDK 11, JDK 10, JDK 12, जो भी आपको सर्च करना है वो करेंगे और डाउनलोड कर लेंगे। बहुत ही सिंपल है। कैसे देखिए, गूगल पे गए, यहाँ से देखिए कैसे डाउनलोड करना वही सिखा रहा हूँ। यहाँ पे हमने लिखा JDK 11, ओके, हमने लिखा JDK 11 ओरेकल, बस आपको यही लिखना है JDK 11 Oracle Java archive downloads. यहाँ पर क्लिक करेंगे और आपको देखिए यहाँ पे बहुत सारे डिफरेंट वर्जन मिल जाएंगे, तो आपको जो भी जैसे भी इंस्टॉल करना है आप कर लेंगे। आप यहाँ पे देखेंगे तो विंडोज़ सिक्स एक्स सिक्सटी फोर इंस्टॉलर जो आपको मिल रहा है, डायरेक्ट इंस्टॉलेशन फाइल मिलेगा, बिन फाइल, ई एक्स ई फाइल है ना, ई एक्स ई फाइल मिलेगा। तो आप इसको रन रन करवा सकते हैं। अगर आप जिप डाउनलोड करना चाहें तो जिप भी करवा सकते हैं। दोनों में से कोई भी ऑप्शन आप चूज कर सकते हैं। बस नेक्स्ट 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 करके आपको फिनिश कर देना है। इतनी सी तो आसान सी तो इसकी आ, वो ऑप्शन है। तो आप यहाँ पे क्लिक करिए और देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है, आई रिव्यू एंड एक्सेप्ट हमें कर लेना है, ठीक है, ओके। तो आप ये अग्रीमेंट पढ़ लीजिएगा खोल करके, और यहाँ से हम डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो ये हमें कहेगा कि भाई ठीक है, मैं आपको डाउनलोड स्क्रीन पर ले चलता हूँ, और ये मुझसे कहेगा कि पहले आप लॉगिन कर लें। तो मैं यहाँ से लॉगिन भी कर लूँगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। देखिए हमसे कह रहा है ना लॉगिन करने के लिए, तो मैं यूजर नेम पासवर्ड डाल करके लॉगिन कर लूँगा या क्रिएट अकाउंट करूँगा। तो सिंपल सी बात है, क्रिएट अकाउंट पर आप क्लिक करना और अकाउंट पर क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करके यहाँ से ये सब डिटेल्स फिल करिए, क्रिएट अकाउंट करिए और लॉगिन हो जाएगा और फिर डाउनलोड कर लीजिए सिंपल। और नेक्स्ट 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 करके इंस्टॉल कर लीजिए। अदरवाइज अगर आप जिप फाइल चाहते हैं तो वो जिप फाइल भी मौजूद था, वो जिप फाइल भी आप वहाँ पर क्लिक करके डाउनलोड कर ही सकते थे, राइट। बहुत ही simple to understand and download है, ठीक है। तो open J D K and Oracle J D K ये दो जगह हैं जहाँ से आप JDK सॉफ्टवेयर मतलब जावा के सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो ओपन JDK या ओरेकल JDK अब आपको आपको चूज करना है तो ओरेकल JDK हम चूज कर लेंगे और वहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। It's so simple to understand. और नेक्स्ट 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 करके जब आप इंस्टॉल करेंगे तो आपके वो जो ड्राइव होता है सी ड्राइव, उसमें जा कर के इंस्टॉल हो जाएगा। अगर आप देखें यहाँ से, तो मैं आपको कहाँ पे दिखाऊँ, यहाँ पे अगर आप चाहें दिस पीसी, और मैं अगर आपको ले जाऊँ यहाँ पे सी ड्राइव में और यूजर्स नहीं प्रोग्राम फाइल्स, ठीक है, इसमें अगर आप जाएं जावा, ये देखो जावा, तो आपको क्या मिलेगा, JDK 11 एक फोल्डर मिल जाएगा। तो ये जो, जो मेरा 11 है ये डाउनलोड किया हुआ है, तो इसके अंदर सारा का सारा फोल्डर है, ठीक है। तो इस तरीके से आप डाउनलोड कर सकते हैं। It's so simple to understand, okay. तो हम लोग JDK को क्यों डाउनलोड करते हैं, ताकि हम क्या कर सकें, हम प्रो, प्रोग्राम कोड कर सके, प्रोग्राम डेवलप कर सके, रन कर सके, कंपाइल कर सके, रन कर सके। ये सब काम करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, डाउनलोड, इसको डाउनलोड करते हैं। Very simple to understand this things, okay. I hope आप आप इसको समझ पा रहे होंगे। तो डाउनलोड कैसे करना वो भी आपने देख लिया, मैंने बत, मैंने बताया है आपको, आप ऐसे डाउनलोड कर लेंगे, बहुत ही सिंपल है डाउनलोड करना। चलिए मैं आपको एक एग्जांपल और देता हूँ। मेरा तो एक ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, राइट। तो एक, एक काम करते हैं, ओह सॉरी, गूगल खोलते हैं, यहाँ से गूगल लिखते हैं और यहाँ पे लिखते हैं ओरेकल JDK 11 तो मेरे पास है, चलिए मैं आपको 1.8 डाउनलोड करके दिखाता हूँ। 1.8 है, यहाँ से हम डाउनलोड करेंगे, क्लिक करेंगे, ठीक है, क्योंकि डिफरेंस मुझे बताना है ना। तो देखिए यहाँ से है, मैं चाहूँ तो यहाँ पे इसको इंस्टॉल में, लेकिन मुझे लॉगिन करना पड़ेगा और अभी मुझे मेरे को पासवर्ड याद नहीं है, तो मैं एक काम करता हूँ। देखिए एक्स सिक्सटी फोर है ना, विंडोज एक्स सिक्सटी फोर, तो मैं यूज करूँगा ये ई एक्स सी फाइल है ना, तो मैं यूज कर लूँगा। मैं कहूँगा भैया मुझे जिप फाइल दे दो, या ई एक्स सी फाइल डाउनलोड करके देखते हैं क्या ये रन हो सकता है। यहाँ पे डायरेक्ट ये कहेगा, अगर बिना कहेगा तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और इसको डाउनलोड पर क्लिक करेंगे, लेकिन ये मुझे रन, रन उस पर ले जाएगा ना यार, साइन करो, साइन इन करवाना चाहेगा। तो एक काम करिए, साइन इन तो मैं अभी नहीं कर सकता, तो, तो एक काम करते हैं, नीचे में आइए, अगर आप देखें तो ऐसी रन टाइम इन्वायरमेंट, देखिए मैंने आपको बताया था ना कि jdk में, jdk जो है वो जावा, जब आपका क्या आया, जावा 8 आया है ना, तो जावा 8 में जो था वो क्या था, जावा 8 तक क्या था, jdk जो था वो अलग था और JRE अलग था। तो देखिए आपको जे, JVM क्या मिला, ये मैंने ऑलरेडी बात किया हुआ है। देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, जावा डेवलपमेंट किट, और यहाँ पे क्या हुआ है, Java develop run time environment. तो आपको ये अलग से सिर्फ रन टाइम इन्वायरमेंट चाहिए तो आप डाउनलोड कर सकते हैं, राइट, कर सकते थे। अगर मुझे चाहिए पूरा का पूरा जो जावा ए वन पॉइंट एट का है रन टाइम इन्वायरमेंट के साथ किट ही, और मुझे चाहिए उसको जिप फाइल में, तो मैं एक सर्च कर लेता हूँ जिप। अच्छा यहाँ पे जिप फाइल इसका मौजूद नहीं है, मुझे डायरेक्ट डाउनलोड ही करना पड़ेगा। तो कोई बात नहीं, मैं जो 8 है वो आप डाउनलोड कर ही सकते हैं। उसके बाद आप क्या डाउनलोड कर सकते हैं, यहाँ से 9 डाउनलोड करिए, 10 डाउनलोड करिए, 11 डाउनलोड करिए, या कोई भी अदर सॉफ्टवेयर डाउनलोड करिए। जैसे मेरे पास डाउनलोड किया हुआ है, ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है। अगर मैं डाउनलोड वाले सेक्शन में जाऊँ तो देखिए मेरे पास है JDK 18 डाउनलोड किया हुआ है, उसी तरीके से उसका जिप फाइल है ना। तो अगर आप JDK 18 डाउनलोड करना चाहें, बस मैं आपकी यूज के लिए आपको दिखा रहा हूँ कैसे डाउनलोड करना वो बताने के लिए। दो तरीके हैं, एक तरीके से आप लॉगिन करके डाउनलोड कर सकते हैं, अदरवाइज आप ओरेकल 18 सिर्फ लिखें, J D K eighteen, J D K eighteen अगर आप लिख दें तो एस सी आर्काइव डाउनलोड पे क्लिक करिए और यहाँ पे देखिए आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, है ना, ई एक्स सी फाइल और एक बिन कंप्रेस्ड आर्काइव। तो ये आर्काइव पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये आपका देखिए डाउनलोडिंग यहाँ से स्टार्ट हो गया, ठीक है। तो ऑलरेडी मेरे पास तो स्टार्ट है ही, मतलब डाउनलोड तो है ही, उसको आपको एक्सट्रैक्ट कर लेना है। तो राइट क्लिक करके जब आप इसको एक्सट्रैक्ट कर लेंगे यहाँ से, आई होप सब कोई कर लेंगे, एक्सट्रैक्ट ऑल कर लेंगे तो आपको ये फोल्डर मिल जाएगा। देखिए इसके अंदर JDK मिला, JDK के अंदर वही सारे के सारे जो इन्फॉर्मेशन और सारे जो रिक्वायर्ड फाइल्स एंड फोल्डर्स हैं वो आपको मिल जाते हैं। तो बहुत ही आसान है इंस्टॉल करना। ओके, तो ये होता है, इस तरीके से आप JDK को इंस्टॉल कर सकते हैं। फाइन, तो यहाँ पर आइए हम लिख लेते हैं, so we download So we download JDK and install it to, हम लोग क्या करने के लिए इसको करते हैं, तो सबसे पहला कि develop develop Java programs, B compile compile the program, and C run and test, run and test our program. Simple. तो प्रोग्राम को डेवलप करने के लिए, कंपाइल करने के लिए, रन करने के लिए, टेस्ट करने के लिए हम jdk को डाउनलोड करके उसको इंस्टॉल कर लेते हैं। कि अब तक हमने ये देखा कि किस तरीके से आप ओपन jdk या ओरेकल jdk जो है, ये दो अलग-अलग टाइप के आपको प्लेटफॉर्म्स हैं जिससे कि आप अपने java software मतलब jdk को डाउनलोड कर सकते हैं। तो अब आप jdk को डाउनलोड कर लिए, आपने कोड लिखा, कंपाइल किया और रन करवाया और टेस्ट करवाया, सब कुछ किया, ठीक है। जब आप किसी भी सॉफ्टवेयर को, सिर्फ जावा को नहीं, जब आप किसी भी सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करेंगे तो आपको बहुत सारे फाइल्स एंड फोल्डर्स मिलते हैं, ठीक है। आपको बहुत सारे फाइल्स एंड फोल्डर्स मिलते हैं जिनका पर्पस अलग-अलग होता है उस सॉफ्टवेयर को यूज करवाने का, ठीक है। तो जो सॉफ्टवेयर्स होते हैं ना, कोई भी सॉफ्टवेयर, चाहे आप आ, कोई भी आप सॉफ्टवेयर, चाहे jdk डाउनलोड करिए या किसी भी प्रकार का सॉफ्टवेयर डाउनलोड करिए, तो आपको उनमें दो तरह के फाइल्स मिलेंगे, बाइनरी फाइल्स, लाइब्रेरी फाइल्स। कभी-कभी हो सकता है सिर्फ आपको बाइनरी फाइल्स ही मिले, कभी-कभी हो सकता है ये दोनों फाइल्स मिले, लाइब्रेरी फाइल्स और बाइनरी फाइल्स, ठीक है। तो देखिए, जैसे फॉर एग्जांपल मेरा JDK eleven, sorry JDK eighteen मेरा था ना, यहाँ पे ये डाउनलोड किया हुआ, 11 भी इंस्टॉल है, JDK 18 भी हमने डाउनलोड किया था। तो ये JDK 18 में अगर आप देखें, इस फोल्डर को खोल करके JDK 18, इसमें आपको एक फोल्डर दिखेगा बिन, बिन है ना। तो ये बिन जो फोल्डर है ये बाइनरी का शॉर्ट फॉर्म है, ठीक है। तो बाइनरी फाइल्स, इसमें क्या पड़े हुए हैं, इसमें जो फाइल्स पड़े हुए हैं, ये जो फाइल्स पड़े हुए हैं इनको हम बोल रहे हैं बाइनरी फाइल्स। इनको क्या बोल रहे हैं, बाइनरी फाइल्स, ओके। अब देखिए यहाँ पर एक और तरीके के जो आपको फाइल मिलेगा किसी भी सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करने पर, वो है लिब। लिब मतलब लाइब्रेरी, ठीक है, लिब, ओके। तो लिब फोल्डर है ना, तो इसका मतलब लाइब्रेरी, ओके। अब देखिए ये क्यों है, ठीक है, बाइनरी फाइल्स और ये क्यों है, इसका मतलब समझिए। तो कोई भी सॉफ्टवेयर आप डाउनलोड कर रहे हैं, okay, any software that you install, that you install will have, will have two types of files, okay. First of all binary file होगा आपके पास, एंड दूसरा आपके पास क्या होगा, लाइब्रेरी फाइल्स, है ना। आपके पास क्या होगा, लाइब्रेरी फाइल्स। तो दोनों का पर्पस अलग-अलग है बिल्कुल। तो बाइनरी फाइल का क्या पर्पस है जरा वो समझिए।
A binary files. अब बाइनरी फाइल्स जो है ये क्या होते हैं ये समझिए। सबसे पहली बात कि जो बाइनरी फाइल्स होते हैं ये कमांड फाइल्स होते हैं। Binary files are command files, जो, जो कि जिसका क्या पर्पस होता है, एग्जीक्यूशन पर्पस होता है, वो एग्जीक्यूट करवाने का काम करते हैं, वो रन करवाने का काम करते हैं। ओके, तो binary files are, they are command files, they are command files. Okay, we can we can access these command files using using commands. Okay, तो हम कमांड डालेंगे और उसको यूज कर लेंगे और हम एक्सेस कर सकते हैं बाइनरी फाइल को। दूसरा, ये जो बाइनरी फाइल होता है ना, यही एग्जीक्यूट होता है, यही फाइल रन करता है। जब आप रन करवाते हैं कोई भी सॉफ्टवेयर तो यही फाइल रन करता है। They are use to they are use to run run the software, run the software and programs. Okay, तो सिंपल, जैसे फॉर एग्जांपल आपको यहाँ पे दिख रहा है विजुअल स्टूडियो कोड, राइट। तो ये विजुअल स्टूडियो कोड है ना, ये कैसे रन करता है? जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपको विजुअल स्टूडियो कोड खुल जा रहा है, राइट। जब मैं ये कैमटेसिया, ये जो जिससे मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, अगर मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ तो ये इसका वो खुल जा रहा है, सॉफ्टवेयर खुल जा रहा है। तो आखिर ये कैसे खुलता है? तो बहुत ही सिंपल है। जब आपका इंस्टॉल होता है तो आपका मान लीजिए सी ड्राइव में गया, ठीक है, यहाँ से इंस्टॉल होकर के, जब आपका यहाँ से गया इंस्टॉल होकर के किसी भी फोल्डर में, सी ड्राइव में, ठीक है, यहाँ से मान लेते हैं कि हमारा डेस्कटॉप पे तो मैं आ गया, यहाँ से सी ड्राइव में जाइए आप। अगर मैं सी ड्राइव में जाता हूँ और कहीं पे यहाँ से इंस्टॉल किया हुआ कोई भी सॉफ्टवेयर, जैसे प्रोग्राम फाइल्स है, ठीक है, और इसमें देखिए हमारा मैकैफ है, ये एंटीवायरस वाला है, ठीक है, तो इसमें अगर आपको कहीं पे, अच्छा इसमें तो हम लोग और साइड में आ जाते हैं, कहीं पे और कोई आसान सा एग्जाम्पल लेते हैं। देखिए डी वीवर है, डेटाबेस के लिए सॉफ्टवेयर है, तो इसको डबल क्लिक किया मैंने, इसमें देखिए जो ई एक्स सी मिला ना, ये आपका क्या है, बाइनरी है, तो dot E X C binary file होते हैं। इस पर जब आप डबल क्लिक करेंगे तो ये प्रोग्राम रन हो जाएगा। देखिए रन हुआ ना, तो जो आइकन होता है तो इसी का शॉर्टकट होता है, वो जो आइकन्स होते हैं ना, वो आइकन्स पर जब आप क्लिक करते हैं तो जो भी सॉफ्टवेयर के आइकन होता है उस पर आप क्लिक करते हैं तो उसका कौन सा फाइल रन करता है, बाइनरी फाइल। तो बाइनरी फाइल जो है वो क्या होता है, तो binary files are that files which have commands, ठीक है। तो इसको आप कमांड से भी रन करवा सकते हैं सीएमडी कमांड प्रॉम्प्ट पर, समझ रहे हैं। तो आप ये फाइल्स आपको मिलते हैं और लाइब्रेरी फाइल्स भी मिलते हैं। तो जो बाइनरी फाइल्स होते हैं वही रन करते हैं, समझ रहे हैं। तो जैसे कि जावा सी, जावा कंपाइलर या JVM, ये सब फाइल्स हैं। तो क्या ये सब भी बाइनरी फाइल्स हैं? बिल्कुल। जरा आप देखिए एक बार खोल करके, मैं डाउनलोड सेक्शन में जाता हूँ और आपको मैं दिखाता हूँ jdk, ठीक है। और jdk का ये फोल्डर है, jdk, ये बिन में स्पेशली दिया गया है। तो बिन में अगर आप सर्च करें जे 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 ये जावा, देखिए जार डॉट ई एक्स है ना, देखिए जावा डॉट ई एक्स तो ये JVM को इन्वोक कर देगा, JVM को चला देगा जावा। इसको जब आप क्लिक करेंगे तो, या इसको रन करवाएंगे इस कमांड को, तो जावा सी करवाएंगे तो जावा का कंपाइलर रन करवा देगा। तो इसलिए बाइनरी फाइल्स क्या हुए आपके, बाइनरी फाइल्स हुए एग्जीक्यूटेबल प्रोग्राम्स जो एग्जीक्यूट करेंगे, डॉट ई एक्स फाइल्स वगैरह, वो वाले हुए आपके बाइनरी फाइल्स, ठीक है। तो इसके एक्सटेंशंस जो हुए, एक्सटेंशंस देखिए कैसे होते हैं। ओके, एक्सटेंशंस, ओके, तो डॉट ई एक्स ई ये विंडोज के लिए मैं बता रहा हूँ, ठीक है। Dot B A T, okay, dot C M D, dot S Y S, ये किसके लिए, विंडोज फ्लेवर वाले के लिए, विंडोज ओ एस के लिए। ओके, अगर आपको इसी तरीके से दूसरा ऑपरेटिंग सिस्टम है जैसे लिनक्स है या यूनिक्स फ्लेवर है तो dot B I N, okay, dot आपका मिलता है S H, dot T A R, tar, Unix flavoured O S, Unix operating system के लिए जो आपको मिलेगा वो कुछ इस तरीके से। तो बाइनरी फाइल्स है, ठीक है। तो बाइनरी फाइल्स कभी कभी आपको क्या है बिन फोल्डर में भी मिलेंगे और कभी कभी आपको कहाँ मिलेंगे, डायरेक्ट भी कहीं भी मिल जाएंगे। जैसे बिन, बिन में जो है जावा में आपको बिन फोल्डर के अंदर मिला था बाइनरी फाइल्स, राइट। तो in Java our binary, in Java binary files are stored in bin folder, okay. तो बिन फोल्डर में आपको क्या मिलेगा, जावा फाइल स्टोर, ये जावा में जो भी आपके बिन फाइल्स होंगे वो बिन फोल्डर के अंदर मिलेगा। इसका क्या काम है बिन का, बिन फा, बिन फाइल्स का, बाइनरी फाइल्स का क्या काम है, तो बाइनरी फाइल का यही काम है कि जो भी आपके जावा में बाइनरी वाले जो बाइनरी फाइल्स हैं वो एग्जीक्यूट करवाएंगे। तो जैसे JVM या जावा, तो वो हम एग्जीक्यूट करवाएंगे, ये कमांड से चलते हैं, ठीक है, कमांड से रन करते हैं, तो वो कमांड हम पास करेंगे कमांड प्रॉम्प्ट में तो काम करेगा। दूसरा है हमारा लाइब्रेरी फाइल्स। दूसरा क्या है हमारा लाइब्रेरी फाइल्स, जरा ये समझिएगा, लाइब्रेरी फाइल समझना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, लाइब्रेरी फाइल समझना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, लाइब्रेरी फाइल समझना, तो लाइब्रेरी फाइल्स जो होते हैं वो प्रोग्राम फाइल्स होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं इसके जावा JDK जो हमें मिला इसमें ले एल आई बी में जाऊँ, मतलब लिब, तो देखिए इसमें जो S R C dot zip है ना, इसमें आपको पहले से लिखे गए कोड मिलेंगे, सोर्स कोड मिलेंगे पहले से लिखे गए। देखिए ये सब क्या है आपका मॉड्यूल है जावा डॉट बेस, ये सब मॉड्यूल है। इस मॉड्यूल के अंदर आपको ढेर सारे मिलेंगे पैकेज, जैसे जावा है, लैंग पैकेज है। देखिए इसमें arithmetic exception, character, class dot class, ये डॉट जावा फाइल्स, तो ये सब पहले से लिखे गए कोड मिलेंगे। उसी तरीके से J R J R T dash F S dot jar है, यहाँ पे क्या मिलेगा ऑलरेडी कंपाइल्ड कोड। तो ये वाला जो कोड है वो सब कंपाइल्ड कोड जो होगा डॉट क्लास फाइल आपको मिलेगा J R T dash F S dot jar में। तो ये जो लाइब्रेरी फाइल्स होते हैं तो इनमें जो होता है वो पहले से लिखा गया प्रोग्राम होता है। ओके, तो लाइब्रेरी फाइल्स Library files are pre written और already written okay programs. Okay, library files are program files, program files they have logic to perform one task. किसी भी के काम को करने के लिए वहाँ पर जो है लाइब्रेरी फाइल्स की आपको ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो जैसे फॉर एग्जांपल आपको मान लीजिए एक वेरिएबल बनाना है, तो जो डेटा टाइप का वेरिएबल बनाना है जावा में, वो डेटा टाइप भी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कहीं प्रोग्राम से ही बनाया गया होगा, तो वही प्रोग्राम लाइब्रेरी फाइल्स में आपको मिल जाएंगे। जैसे इंटीजर या फ्लोट या स्ट्रिंग, तो स्ट्रिंग डॉट क्लास एक क्लास होगा, समझ रहे हैं। स्ट्रिंग डॉट जावा एक सोर्स कोड होगा, स्ट्रिंग डॉट क्लास उसका बाइट कोड होगा जो लाइब्रेरी में मौजूद होगा, राइट। तो वो लाइब्रेरी फाइल्स होते हैं। तो किसी भी सॉफ्टवेयर में आपको बिन फाइल मिलेगा, लाइब्रेरी फाइल मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे हमें क्या मिला, lib, L I B folder. Okay, so they are use to, ये कब यूज होते हैं, they are use to, they are use to develop programs by reusing, by reusing the logics, by reusing the logics of, by, by taking the help, yeah right, by taking the help of library files. Library files का मदद लेकर के आप नए नए प्रोग्राम्स लिख सकते हैं। तो जैसे जो कोड हम करेंगे वो सारा का सारा इन्फॉर्मेशन, जो सारा डेटा या सारा जो प्रोग्राम हम बनाएंगे वो कहीं ना कहीं लाइब्रेरी फाइल से भी ज़रूर कनेक्टेड होगा, उसी का हम फीचर यूज करेंगे। जैसे स्ट्रिंग का वेरिएबल बनाना है तो स्ट्रिंग डॉट क्लास क्या होगा, वो एक ऑलरेडी आपका क्लास होगा, ठीक है। तो एक्सटेंशन का नाम होता है जैसे डॉट क्लास, है ना, dot jar, okay, dot H, इस तरीके से हेडर फाइल जो होते हैं ना डॉट एच, उस तरीके से hash include S T D I O dot H, जो आप सी सी प्लस प्लस में I O stream dot H ये सब करते हैं, तो वो हेडर फाइल जो होता है वो डॉट एच के फॉर्म में होता है, राइट। तो यहाँ पर हमारा जो है इस तरीके से यूज होता है एंड ई टी सी। तो जावा में जो लाइब्रेरी फाइल्स हैं वो ये डॉट क्लास किसका है, जावा का, ठीक है। तो ये जावा का लाइब्रेरी फाइल्स का है डॉट क्लास डॉट जार, ठीक है। डॉट एच तो आपका सी सी प्लस प्लस में होता है, हेडर फाइल्स होते हैं, ठीक है। तो लाइब्रेरी फाइल्स मिलेंगे और आपको मिलेंगे बाइनरी फाइल्स, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। इतना आसान है समझना इसको। यहाँ देखिए, तो जैसे फॉर एग्जांपल अब हम लेते हैं कि ये हमारा है jdk 18, तो ये jdk 18 जो है ना, स्निपिंग टूल्स जरा मैं देखिए ये हमारा JDK 18 का, JDK 18 का ये क्या हमारा फोल्डर स्ट्रक्चर है जो हमें मिला। तो JDK 18 एक सॉफ्टवेयर है, तो ये बिन क्या मिल गया आपको, बाइनरी फाइल। JDK 18 क्या है आपका, एक सॉफ्टवेयर है, तो आपको ये क्या मिला, बाइनरी फाइल। तो बिन फोल्डर कंटेन, इसमें क्या मिलेगा आपको, जावा सी। अगर आप जावा का प्रोग्राम लिखते हैं उसको कंपाइल करना है तो Java C dot E X C मिलेगा, राइट। और क्या मिलेगा, अगर आप उस कंपाइल को कोड को रन करना चाहते हैं तो जावा डॉट ई एक्स सी है ना। इसके अंदर और क्या मिलेगा, तो मिलता है आपको जावा जो कंपाइल किया गया कोड है, अगर आप उसको डिकम्पाइल करके देखना चाहते हैं तो उसके लिए Java P dot E X C, ठीक है। उसी तरीके से जब जावा जो है क्या हुआ था ना कि जैसे जावा 8 बना, तो जावा 8 आया तो उसमें फंक्शनल प्रोग्रामिंग डाली गई, क्योंकि अस्केला अस्केला मार्केट में आ रहा था, तो वहाँ पे फंक्शनल प्रोग्रामिंग वगैरह बहुत, स्केला प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है ना, तो स्केला जो है आ रहा था, तो जावा 8 में फीचर डाला गया फंक्शनल प्रोग्रामिंग का वहाँ पे। तो काफ़ी सारी चीज़ें हुई है ना। तो जावा 18 में इसमें आपको जावा पी मिल रहा है, ये मिल रहा है जार डॉट ई एक्स सी। अगर आपको जो भी आपने क्लास बना ली है उनको आपको जो प्रोग्राम बना लिया उसको एक पैकेज में रखना है, एक जार में रखना है, तो उसके लिए आपको जार बनाना पड़ेगा, तो jar dot E X C. Sometimes आपको ज़रूरत पड़ेगी जावा को डॉक्यूमेंटेशन लिखने की, तो Java doc dot E X C and D T C. तो ये सब क्या मिलते हैं आपको, बाइनरी फाइल्स मिलते हैं। तो एक सॉफ्टवेयर में आपको बाइनरी फाइल्स मिला। दूसरा मुझे जो आपको बताना था कि ये भाई आपको क्या मिल रहा है यहाँ पे, यहाँ से मिल रहा है आपको, देखिए L I B library files, right. तो ये जो लाइब्रेरी फाइल्स होते हैं ये कैसे होते हैं, तो ये लाइब्रेरी फाइल्स आपको मिलेंगे S R C dot zip के अंदर, है ना, S R C dot, one second, S R C dot zip के अंदर एंड एस आर सी, यहाँ पे जो भी था हमारा S R C dot zip था ना, और देखिए क्या था इसमें लिब, इसके अंदर एस आर सी और ये वाला J R T dash F S, okay, and J R T dash F S dot jar, ठीक है। तो जीप जो है ना वो सोर्स कोड कंटेन कर रखे कर कंटेन करके रखा है। जीप वाले में डॉट जावा फाइल्स मिलेंगे। डॉट जावा फाइल्स आपको कहाँ मिलेंगे, जीप में, जो कोड होगा और कोड ये कंपाइल किया गया होगा, राइट। तो कंपाइल किया गया कोड जो है वो इसमें मिलेगा। कंपाइल्ड कोड आपको कहाँ मिलेगा, J R T dash F S dot jar में मिलेगा जो कंपाइल्ड कोड है। तो डॉट क्लास फाइल आपको इसमें मिलेगा, डॉट जावा फाइल उसका इसमें मिलेगा S R C dot zip में। तो आई होप अब आप इसको समझ पा रहे होंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आपको क्या मिलता है, फाइल्स अलग अलग। फिर आपको मिलते हैं जे मॉड्स, ठीक है। तो जब नाइन जावा का नाइन वर्जन आया था तो उसमें मॉड्यूलर प्रोग्रामिंग आई है ना, तो जे जे मॉड्स जो हुआ, जे मॉड्स आया है ना। तो मॉड्यूलर प्रोग्रामिंग में आ, फिर मॉड्यूल्स बनने लगे, तो अलग अलग आपको मॉड्यूल्स मिलेंगे जे मॉड्स में। अगर आप जाएँ यहाँ से मैं बैक करूँ थोड़ा सा और चला जाऊँ जे मॉड्स में, तो देखिए ये सब आपको देखिए मॉड्यूल्स हैं, ये सब मॉड्यूल्स हैं, मॉड्यूल फाइल्स हैं, ठीक है। तो ये आपको क्या मिलेंगे, ये मॉड्यूल्स जो है मॉड्यूलर प्रोग्रामिंग के लिए मॉड्यूल्स आ गए, तो मॉड्यूल फाइल्स इसमें रहते हैं, ठीक। उसी तरीके से आपका फिर है इंक्लूड, इंक्लूड है ना, ये इंक्लूड, तो इंक्लूड में देखिए आपको क्या मिलेगा वो भी बता देता हूँ। अगर आप इंक्लूड में जाएँ, बैक करिए, इंक्लूड में जाइए, इसमें देखिए आपका डॉट एच है, ये सी का फाइल है, सी हेडर सोर्स फाइल है ना। तो जावा जो है वो कैसे बनाया गया है, सी और सी प्लस प्लस की मदद से। तो ये क्या रखेगा, डॉट हेडर फाइल्स। तो स्टार का मतलब सारे हेडर्स, स्टार का मतलब सारे हेडर्स फाइल, तो डॉट एच फाइल्स, ओके। तो ये सारे स्टार हेडर फाइल्स रखता है, ठीक है। तो इंक्लूड, बाकी कॉन्फ जो है या और भी जो इसका ये सब है, लाइसेंस, रीडमी, रिलीज, ये सब इसी के लिए है, है ना। तो बहुत सारे चीज़ आपको यहाँ पर मिलते हैं, है ना, इस तरीके से। तो जावा 8 में किसका सपोर्ट दिया गया था, फंक्शनल प्रोग्रामिंग का। जावा 9 में आया मॉड्यूलर प्रोग्रामिंग का, ठीक है। और जैसे जावा 9 में आपको क्या मिलता है, जैसे पाइथन इमर्ज कर रहा था मार्केट में, पाइथन आ रहा था, तो आपको इसमें वहाँ पे ना सेल स्क्रिप्टिंग जो होती थी ना, मतलब पाइथन जिससे REPL, REPL kind of application जो डेवलप होती है, मतलब मान लीजिए आपको कोड को कंपाइल कंपाइल करने की कोई ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट वहीं पे कोड कीजिए, वहीं पे रन हो जाएगा प्रोग्राम आपका, तो उतना झंझट करने की ज़रूरत नहीं। जब पाइथन आया था, है ना, तो जावा वालों ने इसका भी मतलब मार्क सोचिए, जावा ऐसी पॉपुलर थोड़ी है, हर एक चीज़ ये लोग डेवलप कर देते हैं, हर एक चीज़ अच्छे से बनाते हैं। तो इन्होंने दिया एक और टूल दिया, एक और बिन दिया जिसका नाम था जे सेल, ठीक है। तो आपको मिलता था J cell dot E X C. इसकी मदद से आप रेपल काइंड, रेपल जो होता है ना, रेपल, उस तरीके का आप एप्लीकेशन डेवलप कर सकते हैं, वहीं पे लिखिए और वहीं पे डेवलप कर लीजिए। तो ये था जावा 8 में आपका मॉड्यूलर प्रोग्रामिंग, जावा नाइन, जावा 8 में आपका फंक्शनल प्रोग्रामिंग, 9 में आपका मिला ये मॉड्यूलर प्रोग्रामिंग, और भी तरह तरह की काफ़ी सारी चीज़ें आपको मिली। और 8 9 11 ये सब में थोड़ी थोड़ी जो है डिफरेंसेज आपको ज़रूर मिली, हम लोग टाइम के साथ उसको भी जान जाएंगे अच्छे से। बेसिकली ये सब हमारा जो मैंने अभी बताया वो सब ओवरव्यू था कि क्या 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 डिफरेंसेस थी, तो सही है। बाकी JDK जब आप ए वन पॉइंट एट डाउनलोड करते हैं तो आपको JDK अलग मिलता है और JRE अलग मिलता है, और आपको दो बार वहाँ पे इंस्टॉल करने का ऑप्शन आता है जब आप जावा 8 इंस्टॉल करते हैं। तो मेरा रिकमेंडेशन ये रहेगा कि आप जावा 11 इंस्टॉल करिए, ठीक है। आप जावा 11 पर भी सारी कंपनी जो है वो मूव कर रही हैं, तो आप जावा 11 ज़रूर सीखिए, ठीक है। तो चलिए आ, ये मैंने आपको बताया किस तरीके से ये इसमें काम सब कुछ करता है। अब देखिए उसी तरीके से जावा 8 तो मेरे में यहाँ पे डाउनलोड नहीं है, वो आप एक बार ही डाउनलोड कर लीजिएगा। बाकी जो है मेरे नोट्स में यहाँ पे उसका फोल्डर स्ट्रक्चर ज़रूर बना हुआ होगा, मैं आपको शॉर्ट में यहाँ से बताता हूँ।
देखिए जावा एट जो है ना, ये है किसी एटीन का है, ये जावा एट का है। देखिए तो जावा एट भी क्या है, एक सॉफ्टवेयर है, JDK एट भी क्या है, सॉफ्टवेयर है। तो देखिए बिन फाइल, तो बिन फाइल में आपको मिल गया जावा सी, जावा ई एक्स सी और जो भी उसके एटसेट्रा। तो बिन में वो लाइब्रेरी में फाइल्स में आपको क्या मिलते थे, लाइब्रेरी फाइल्स में आपको मिलता था टूल्स डॉट जार। तो टूल्स डॉट जार नाम का आपको एक जार मिलता था जिसके अंदर आपका रहता था क्लास, ढेर सारे क्लास फाइल्स जो बाइट कोड फाइल्स होते थे वो, तो वो सारे के सारे स्टार्स मैंने यहाँ पे मार्क कर दिया, ठीक है ना, कि मतलब सारे के सारे क्लास। अब देखिए मैंने क्या बताया था कि JDK एट में जो था वो क्या हुआ था, JDK एट से आपको क्या मिलने लगा था, JDK एट तक भी क्या था आपका भाई, JRE अलग था, है ना, मतलब JRE आपको अलग मिलता था, तो JRE एक और फोल्डर मिलता था। अब ये JRE भी क्या है, बताया था ना कि JRE is another software, तो सॉफ्टवेयर है तो अगेन किसी भी सॉफ्टवेयर में क्या होता है, binary files and library files. तो देखिए JRE के अंदर भी अगर आप किन्हीं के किसी के भी अगर उसमें होगा जावा एट होगा तो आप खोल करके देख लेना, सी ड्राइव में जा करके, प्रोग्राम फाइल्स में जा करके, जावा में जा करके, तो एक JRE के अंदर आपको फिर से मिलता था बाइनरी, मतलब बिन। तो बाइनरी में आपको क्या मिलता था, इसमें जावा सी नहीं मिलता था। क्यों? क्योंकि JRE क्या है, रन टाइम इन्वायरमेंट। तो रन टाइम इन्वायरमेंट है तो क्या कंपाइलर चाहिए? नहीं, रन करवाने के लिए क्या चाहिए, JVM। तो जावा सी, जावा सी का मतलब जावा का कंपाइलर, तो वो JRE में नहीं मिलता था, वो कहाँ मिलता था, JDK के अंदर, ठीक है। और लाइब्रेरी में क्या मिलता था आपको, आर टी डॉट जावा, जो भी सारे डॉट क्लास फाइल थे वो सिर्फ यही एल आई बी लाइब्रेरी के अंदर आपको मिलता था। फिर इंक्लूड फोल्डर मिलता था अगेन वही हेडर फाइल्स के लिए। फिर आपको मिलता था सोर्स डॉट जिप, वही उसमें रहता था सारा का सारा डॉट जावा फाइल, है ना, जो भी आपका कोड लिखा रहता था सोर्स कोड वो। फिर आपको एक मिलता था Java F X dash S R C dot zip. तो जैसे ग्राफिकल एप्लीकेशन बनाने थे ना, तो मान लीजिए आपको ऐसा डेस्कटॉप वाला ग्राफिकल एप्लीकेशन बनाना है, ठीक है, तो उसके लिए जो है तरह तरह के आपको एनिमेशन चाहिए, तरह तरह के आपको बॉक्सेस चाहिए, तो वो सब कोड आप ला सकते थे इस S R C dot zip की मदद से। तो Java dash F X dash Java F X dash S R C dot zip में ग्राफिकल यूजर इंटरफेस के लिए, ऐप्स के लिए आपको चीज़ें मिलती थी। तो ये थी जावा एट में, ठीक है। बाकी जावा नाइन में ये सब तो आ, क्या किया गया कि जब से जावा नाइन आया तो उसको मर्ज करा दिया गया। तो जावा नाइन से क्या था कि ये JRE तो आपका यहाँ से अगर आप देखें, जैसे फॉर एग्जांपल मैं कोशिश ही करता हूँ आपको दिखाता ही हूँ, ठीक है, आपका इसमें सब बनी आपको पता चल ही जाएगा आज। यहाँ पे मैं चलता हूँ यहाँ और हम लोग आते हैं थोड़ा सा बैक में और यहाँ पे लिखते हैं JDK नाइन ओरेकल। अगर यहाँ पे होगा अवेलेबल उसका जिप फाइल तो मैं डाउनलोड कर लूँगा क्योंकि मुझे लॉगिन ना करना पड़े फिर से।
तो यहाँ अगर आप देखें, देखिए जावा एसी डेवलपमेंट है ना, Java SE run time environment, तो जावा का टेन वर्सन से जो है ये मर्ज करा दिया गया था। एट तक तो क्या था आपका जावा का एट नाइन वर्सन में तो JRE आपका अलग था, टेन वर्सन से है ना, या इलेवन वर्सन से जावा इलेवन ऑनवर्ड्स है ना, जावा इलेवन ऑनवर्ड्स या टेन वर्सन अगर आप देखें जावा टेन मैंने लिखवाया तो था यहाँ पे यार, मुझे भी कंफ्यूज कर दे तो कौन से वर्सन में था, टेन या इलेवन देखना पड़ेगा भाई, एक बार ही देख लो यार जल्दी से। नोट्स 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 ये सब मैं क्लोज करता हूँ पहले। वेयर इज इट, ये रहा। और यहाँ पे मैंने आपको बताया था ना जावा है ना, यहाँ देखो, यहाँ पे कहीं पे लिखा हुआ होगा भाई, two types of Java softwares, right, two types of Java softwares में लिखा हुआ जरूर होगा। Okay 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 okay, dot class file JVM JDK JRE, ये है JDK JRE, Java 11 changes, Java 11 से ही, हाँ आ, आ, मतलब जावा 11 से क्या कर दिया गया था इनको, आ, जो ये jdk है और JRE जो है इसको मर्ज करा दिया गया था, ठीक है, याद है ना, ये बताया था मैंने कि भाई यही जावा 11 में चेंज हुआ था। तो 10 तक जो था वो आपको अलग अलग ये मिलता था JRE और jdk, राइट। तो 11 से आपको ये मर्ज करा दिया गया था, आई थिंक अब आपको पता चला होगा। तो आपको यहाँ से अलग अलग मिल जाएगा। और JRE 9 में अगर आप जाएंगे तो देख लेंगे, अगर आप इसको थोड़ा सा ये डाउनलोड करना चाहें बिन डॉट ई एक्स तो बिन कर सकते हैं, या कुछ भी डाउनलोड करना चाहे, मतलब जिनको आप अपने पीसी के हिसाब से डाउनलोड कर सकते हैं ना, सोलरिस ओएस है या लिनक्स है या जो भी है, ठीक है। आई होप अब आप समझ पा रहे होंगे। एंड ठीक है, तो ये थे कुछ डिफरेंसेस और किस तरीके से हुआ। फिर जावा 11 में जो मेजरली कुछ चेंजेस आए थे वो हम बात करेंगे जो हम पढ़ रहे होंगे तो। और ठीक है, फिर मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तो ये सब था थ्योरेटिकल पॉइंट, थोड़े से बोरिंग हो सकता है बट ठीक है, आपको समझना ज़रूरी है क्योंकि आप नहीं समझेंगे तो दिक्कत हो जाएगी, राइट। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, बाय।